मोदी जी ने और योगी जी ने ये काम किया है कि वो दोबारा रिपीट हो रहे हैं और चौबीस के लिए योगी जी का आना बाईस में बहुत ज़रूरी है।
दो हज़ार बाईस में तो योगी जी को हमें उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाना और इसके बाद जो ना देश की कमानी योगी जी के हाथ में देनी है हमें।
तो
शाहरुख खान नहीं है, सलमान खान नहीं है हमारा हीरो, योगी आदित्यनाथ है, नरेंद्र मोदी है, संगीत शो में ये हमारे हीरो।
पूर्ण बहुमत में योगी जी की सरकार बनेगी। मोदी जी का पूर्ण आशीर्वाद, मोदी जी के नेतृत्व में डबल इंजन की सपा सरकार पूर्णतः सफल रही है। और मैं पूरे प्रदेश में घूम रहा हूँ, पांच राज्यों में मैं जाऊंगा, मैं उत्तर प्रदेश की बात करूंगा, पूर्ण बहुमत में आ रहे हैं योगी जी।
सर आपका शुभ नाम क्या हो गया?
अभिनंदन पाठक नाम है, भारतीय नमो सेवा दल का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ।
आप जो पिछले पाँच सालों से सात सालों से मोदी जी के जो हमशक्ल के रूप में पहचाने जा रहे हो पूरे भारतवर्ष में,
योगी जी पुणे आ रहे हैं तो भाई नहीं मिले, मैं भाई का स्टेचू ही लेके चल दिया।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे।
अब क्योंकि आत्मा हमेशा इन, इनके साथ रहती है, अब इनको लेके पूरे देश में घूमूंगा।
पीछे पीछे को
पिछले सात सालों में आपको योगी मोदी जी से पहचाना जाने लगा है पूरे भारतवर्ष में। क्या लगता है मोदी जी जिस तरीके से सेंटर में काम कर रहे हैं, योगी जी ने पिछले पाँच सालों में किया है उत्तर प्रदेश में ऐसा काम?
जी हाँ, मोदी जी अवतार पुरुष हैं। और मैंने देखिए मेरे हाथ में एक बैनर है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, जरा ये बच्चा पकड़ो इसको, देखिए ये आपकी बातों का जवाब, ये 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 देखिए, दोबारा योगी जी आ रहे हैं।
पकड़ो भाई,
हाँ, भयमुक्त समृद्धि युक्त शासन फिर आएगा।
हाँ हाँ
और भारतीय नमो सेवा दल, भारतीय जनता पार्टी की सेवा में आप मीडिया
नहीं, AkhileshYdav तो कह रहे हैं कि इस बार पत्ता साफ हो गया योगी जी का।
नहीं, वो कह रहे हैं अभी उनको जरा जो ये छापेमारी चल रही है इससे थोड़ा सा उनको स्वास्थ्य लाभ लेना चाहिए, उसके बाद से जो है बाद में देखा जाएगा। योगी जी पूर्ण बहुमत में आ रहे हैं, मैं ये जानता हूँ।
इत्र का क्रेडिट नहीं ले रहे हैं, बोले नहीं हम हमारा इत्र नहीं है ये जो जिसका छापेमारी हो रही है।
इत्र तो स्वयं बता देता है कि खुशबू किस चीज़ की है, इत्र तो खुद संकेत देता है कि किस चीज़ की सुगंध।
ये दीवारों से जो नोट निकल रहे हैं, जे सी बी से जो नोट निकाले जा रहे हैं दीवारों से, ये तो कह रहे हैं कि हमारे नहीं है, ये हमारा कोई लिंक ही नहीं है।
अभी सोलह लोग बाकी हैं, सोलह लोग बाकी हैं, दस जनवरी तक सब आपके सामने आ जाएगा।
नहीं, अखिलेश तो कह रहे हैं कि इस बार हम आ रहे हैं, आर एल डी के साथ गठबंधन हुआ है उधर। आ, क्या देखते हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कुछ प्रभाव पड़ेगा इसका?
देखिए, लोकतंत्र है और प्रजातंत्र में मोदी जी ने और योगी जी ने ये काम किया है कि वो दोबारा रिपीट हो रहे हैं और चौबीस के लिए योगी जी का आना बाईस में बहुत जरूरी है।
ये ओवैसी जी कह रहे हैं कि जो योगी जी हैं और जो मोदी जी हैं ये तो जुमले वाली सरकार है, कुछ से कुछ बोलते रहते हैं, इनका रिपीट नहीं होगा इस बार।
ये तो वक्त बताएगा, वक्त बताएगा। पूर्ण बहुमत में योगी जी आ रहे हैं, मैं इतना जानता हूँ।
अभी एक बयान दिया उन्होंने कि योगी जी चले जाएंगे मठ में और मोदी जी चले जाएंगे पहाड़ों में, फिर हमको कौन बचाएगा। इस बयान को कैसे देखते हैं आप?
नहीं नहीं, पूर्ण बहुमत में योगी जी की सरकार बनेगी। मोदी जी का पूर्ण आशीर्वाद, मोदी जी के नेतृत्व में डबल इंजन की सपा सरकार पूर्णतः सफल रही है। और मैं पूरे प्रदेश में घूम रहा हूँ, पांच राज्यों में मैं जाऊंगा, मैं उत्तर प्रदेश की बात करूंगा, पूर्ण बहुमत में आ रहे हैं योगी जी।
सरदना में तो संगीत सोम, प्रदेश में योगी आदित्यनाथ और केंद्र में नरेंद्र मोदी, ये तीन बंदे खड़े रहो, इलाज बांध देंगे इनका सबका, इनका सबका इलाज बांध देंगे।
जिंदाबाद थे, जिंदाबाद है, जिंदाबाद रहेंगे।
हैदराबाद से तो आके कह रहे हैं कि वो कहते हैं कभी बोल देते हैं शाहीन बाग बना देंगे उत्तर प्रदेश को।
सरदना में बुलवा के देख लो, उसका बाप खड़ा संगीत सोम, ओवैसी का बाप खड़ा सरदना में संगीत सोम।
संगीत सोम था है
अगर यहाँ के कदम रख के बोल के दिखा दे तो हम सरदना छोड़ देंगे।
तो बात है, पक्की बात है।
हम कह रहे ओवैसी जैसे तो पता नहीं कितने और कितने गए।
ओनली बी जे पी थी, है और रहेगी।
भाई पन्नों पे को तार का वोट देंगे बिल्कुल, जैसे कटोरे पे दूध ऊपर को लिकट जा ना, अनुगा यो कहाँ लियो कहाँ लिकट रहा, इस तरह वोट जागी कि कोई आज नहीं रहने की। बसों में आदमी चालीस चालीस आदमी खड़े होकर आ रहे, मैं खुद सर्वे कर रहा भाई इस चीज का, चालीस चालीस आदमी खड़े होकर आ रहे, छतों पर आ रहे, दिल से आ रहे, मन से आ रहे।
AkhileshYdav तो बोल रहे हैं आर एल डी के साथ गठबंधन करके इस बार चार सौ पार है वो।
अरे अखिलेश की साथ जाके सुनो, जयंत चौधरी बहुत सम्मानित आदमी है, उनके पिताजी का बहुत सम्मान था, जयंत चौधरी का भी सम्मान है और हमेशा रहेगा, लेकिन अखिलेश उनके साथ लग के उन्हें भी गंदा करने की कोशिश कर रहा।
आज जो यहाँ स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का उद्घाटन कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी जी, तो AkhileshYdav बोल रहे हैं कि हमने खेल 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 के लिए और खिलाड़ियों के लिए बहुत किया है, इस बार उत्तर प्रदेश में योगी जी का खेल बिगाड़ दिया जाएगा।
हाँ बिगाड़ा था सरदना, वो दो हज़ार तेरह का दंगा याद है। हाँ उत्तर प्रदेश वालों को दो हज़ार तेरह का दंगा याद है, क्या करा था?
क्या
आजम खां ठूस देनी। इस सरदना के विधायक ने कही थी सरकार बना दो, आजम खां को वहां ठूस दूंगा।
हाँ, ठूस ही दिया भाई।
और अब क्या जाओ बच्चे कुछ रह रहे उन्हें भी ठोक देंगे। योग हुए समाजवादी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के AkhileshYdav, उनको ये तो ठोको सरकार है, हमारा संगीत सोम का वाकई में ठोको सरकार है। पिछहत्तर परसेंट तो ठोक दिए और जो पच्चीस रह रहे उन्हें अब क्या ठोक देंगे?
नहीं, AkhileshYdav तो बोल रहे हैं योगी अनुपयोगी हैं, इस बार योगी का चलने वाला नहीं है।
वो तो सदुपयोगी है,
आ?
अनुपयोगी हो चुके हैं योगी उत्तर प्रदेश के लिए।
बहुत योगी है, उपयोगी है बराबर में।
बहुत ही योगी है,
सुनी
तीन सौ तीन सौ यूनिट बिजली दे रहे हैं यूपी की जनता को, और यहाँ पर किसानों के लिए फ्री बिजली देंगे सिंचाई के लिए, उससे यूपी की जनता को वो नहीं चाहिए।
तो हिल्ला करना छोड़ दे फिर, फ्री के चक्कर में, फ्री के चक्कर में हिल्ला करना छोड़ दे।
फ्री मतलब तीन सौ यूनिट केजरीवाल के तरह यहाँ भी फ्री देंगे।
अरे मैं कह रहा हिल्ला करना छोड़ दे।
हिला करना छोड़ दे भैया।
उसके जमाने में तो बिजली नहीं थी, वो
सरदना वासियों को, उत्तर प्रदेश वासियों को दो हज़ार तेरह का दंगा याद है क्या हुआ था? एक तरफा कार्रवाई करी गई थी, ठीक है। सुनो, हमें अपनी बहन बेटियों की सुरक्षा चाहिए, हमारा मान सम्मान है तो हम जिंदे हैं, नहीं तो कोई फायदा नहीं है।
देखो जो राष्ट्र
कौन कौन दे रहा है मान सम्मान इस सरकार में मिला?
उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ ने दिया। हमारी बहन बेटी हम रात को।
AkhileshYdav ने भी तो दिया था सम्मान, AkhileshYdav की सरकार ने मिला था सम्मान।
हाँ, उसके पिता उसके पिताजी ने भी दिया था। नू कह रहा था लड़के हैं, गलतियां तो हो ही जा। हाँ, अभी AkhileshYdav के परिवार के साथ छेड़छाड़ नहीं हुई, जिस दिन उनके साथ हो जाएगी जब पता चलेगा।
नहीं, मुल्ला मुलायम कहा जाता था उनके पिताजी को, पर AkhileshYdav तो कह रहे कि हम भव्य RamMandir बनाएंगे।
वे वे RamMandir बना देंगे।
बना रहा।
कार सेवकों पे उन्होंने गोली चलवाई थी उसके बाप ने,
जिसने कार सेवक मरवा दिए थे
आ, उसके बाप ने।
हमें ऐसा अफगानिस्तान नहीं बनने देना है, अपने देश को हमें अफगानिस्तान नहीं बनने देना है। ये हिंदुस्तान हिंदुस्तान रहेगा और हिंदुओं की ताकत हिंदुओं की ताकत अब और और दिख जाएगी इसमें क्या है क्या नहीं है।
ओवैसी तो खुली धमकी दे रहे हैं कि योगी जी उधर चले जाएंगे तो देख लेंगे हिंदुओं को, कौन बचाएगा इन्हें।
हिंदू इतने सक्षम है, इतने हिंदू सक्षम है, जान नहीं देने के जान देने।
जान ना देवे, हम ना जान देवे योगी को। सुनो सुनो एक मिनट, दो हज़ार बाईस में तो योगी जी को हमें उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाना, और इसके बाद जो ना देश की कमानी योगी जी के हाथ में देनी हमें।
नहीं तो AkhileshYdav का ट्वीट आया है कि योगी जी और मोदी जी दोनों सिनेमा का रुख करेंगे, सिनेमा में हीरो बनेंगे और सिनेमा में काम करेंगे, क्योंकि अखिलेश पत्ता साफ होने वाला है।
वे तो नु कह रहे आज्ञा बनेंगे देश के लिए, तो आज भी दोनों हीरो ही हैं, हीरो है हीरो। शाहरुख खान नहीं है, सलमान खान नहीं है हमारा हीरो, योगी आदित्यनाथ है, नरेंद्र मोदी है, संगीत शो में ये है हमारे हीरो।
आप क्या बोलेंगे ओवैसी के बयान पर?
ओबीसी का बापू टी राजेश और राजा वहां बैठा है, उसका तो कुछ बिगाड़ नहीं सकता। ये यूपी मारा, यूपी तो बाहुबली बेल्ट है। योगी जी और मोदी के लिए जान देने के लिए तैयार है।
पश्चिमी उत्तर प्रदेश,
पश्चिमी पश्चिमी टोटल यूपी भारत मोदी और योगी के अलावा, योगी और मोदी, इसके अलावा कुछ नहीं।
आप क्या बोल आप क्या बोलेंगे सर?
अगर योगी इसे ओवैसी को प्रधानमंत्री बनना है तो पाकिस्तान का जाके बनाइए, यहाँ हिंदुस्तान में इसका मतलब ही नहीं है।
अच्छा,
हाँ, यहाँ केवल योगी है और मोदी है और और तीस साल रहेगा, क्योंकि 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 अब हिंदू अब हिंदू जाग चुका है, अब हिंदू जाग चुका है।
नहीं तो ओवैसी तो कभी कह देते कि शाहीन बाग बना देंगे उत्तर प्रदेश को।
शाहीन बाग एक एक बच्चा कुर्बान हो जाएगा हिंदू का। हिंदू अभी इतना कमजोर नहीं है कि ओवैसी के पैर टिके यहाँ हम उखाड़ के उसे हैदराबाद भेज देंगे।